गर को अरुको यवाले जाते हैं तो पर से मजा जाते हैं यार तभी मजा आता है व्लॉग बनाने में आपना तो प्ुछ अलगी होगा देख लेना आप लोगा होना हुआ क्या ले बढ़िया कैसे हो वाद बढ़िया भाई तो यह हमने मनी भाई और यह रिपोर्टर गाइज अभी फिलाल मैं हूँ छोटु मराज पे तो इस वीडियो को यहीं पर शुरू कर लेते हैं छोटु मराज में सब्सक्राइब और मैं हूँ आपका होस्ट आपका दोस्त व जके कानाम है छोटु महराज तो मतलब बड़ा ही इंटरसिंग सटाव है एक दम फनी सा नाम है चोटु महराज तो चोटी सी पारकिंग है डिखो आप कितनी बढ़िया पारकिंग है ताल मैंने म hyväralी क收pers लगा दी लोकेशन बहुत ही यहां पर है एक अभी मैंने इसके बारे में पता नहीं किया है अभी मैं अंदर जाओंगा फिर मैं आप लोगों को दिखाओंगा कि अंदर क्या है बागी मैं आपको दिखा दूँ वो सामने है छोटु महराज का बोल्ड और छोटु महराज सीनिमा कैफे एंड रेस्टूरें कितना बढ़िया लग रहा है बाई साब देखो सिटिंग अरेंजमेंट है ओपन कैफे बना रखा है इन्होंने तो मुझे तो बड़ा बढ़िया लगा बाकी गैस अभी अंदर चलते हैं और अंदर चलने के बाद मैं आपको थोड़ा बहुत दिखाता हूं जैसा भी कुछ तो यह अपने छोटु मराज के ओनर है यह भाईया अमिस सैनी भाईया है और इन्हीं है यह रेस्टूरेंट बगेरा जो थ्रेटर है भी मुझे पता लगा कि उसमें स्क्रीन जो है कर्व है को पहले तो मैं सभी को नमस्कार करना से होंगा लेकर जो हमने उत्रा पाड़ को अधर एक फोटा सा थेटर दिया है ना अंडर सीट का इसके इंटर सोचीट लगी है और जो इसके लगी है थोड़ी ऊपर लगी है और करम में यानि किसी भी कोने महां बैठ के देनी है तो आपको बड़ाबर दिखे एक पहला और पहला डॉम बना है आज उत्राकंड में ग यह प्यार है और भाई रहिला भाई का भी प्यार है तब्यत कैसी पहले आप यह बता हूं तब्याद बीच में थोड़ी सी बिगड़ गई थी लेकिन आप फस्सक्लास है सो गाइज अभी फिलाल मैंने जिससे आपको मिलाया था वो थे यहां के ओनर और यह चोटू मराज का है थ्रेटर थ्रेटर देखो डॉम जिसे डॉम बोलते हैं हम यह दोम है और यह डॉम उत्तरा खंड में पहली बार देख रहा हूं डॉम थ्रेटर यार कसम से कितना और नहीं टेक्नडोजी और सघी एक चीज़ औराओं जो यहां यहां कě ऑणनर और है ना उन्गोछी अ क्शीज और बताई यहां के बारे में उन्होंने का कि क्या की जो स्क्रीण बाटब कर्व स्क्रीन दिये इन्होंने मतलब डॉम में और सबसे पहली बात तो डॉम ही नहीं है उत्रा खंड में कहीं भी डॉम नहीं है लेकिन यहां पर डॉम आगे हमारे यहां तो यह बढ़िया बात है और इसमें थ्रेटर में इनकी जो स्क्रीन ही वो भी कर्व में है बहुत ही इसमें रस्तुरेंट अभी देखते है वहाँ पर जैसा भी कुछ होगे रैस्तुरेंट है कैंटीन है यह मुझे लगि तुरेटर मेंसा जो आएगा न तो अपना यहां पर ऑन्र गयरा कर सकता है जो भी कुछ है विलाई मैं ड़ वाई गॉल माय गाद कसम से बाब जादे श इसके कलर सही किए हैं पेंटिंग मेंटिंग देख रहे हो आप होई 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 लाजवाब बाकि जैसा भी कुछ है अभी मैंने आपको ओनर से मिलवाई दिया जो ओनर थे हमारे बाकि यह रेस्टूरेंट है यहां का जो बहुत ही लाजवाब लग रहा है और एक बंदा यह बैठा है नहीं यहां पर अभी मुझे भारत है बला यह जब बैचानवले हैं भाई जो यहा के बारे में और भी बढ़े में और भी कुछ वाई लोगों को में डिस्टाब कर रहा है यह बैटो बहुत ज़ाए बागिया तो यह दूद्धोर जानते हैं और व्लोग वागरा देखे हैं कैसे लगगई बलॉग बढ़ बढ़े लगरे तो यार यहां पड़ बाइक लगर और जितना जितनी progress हो उतना जादा बढ़ी है बहुत ही बढ़ी है वाइब्स है good vibes only good vibes so guys यह है छोटु मुराज सेनी cafe and restaurant का menu और menu बड़ा interesting सा लग रहा है इस पर डूम बना हुआ है यह देख रहा है अब डूम बना हुआ है इस पर अब टेस्ट करते हैं कुछ ठीक है मंगाते हैं उसके बाद जैसा भी कुछ होगा वह मैं आप लोगों को बताता हूँ finally guys अभी फिलाल मैंने जो order किया है पनी चिली अडर आ चुका है अपना आर देखे किया आप होई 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 लग रहा है देखने में बाकी अभी इसे खाने के बाद पता लगेगा कि क्या टेस्ट है क्या नहीं है बाकी तो बड़ा ही मस लग रहा है भी है अब टेस्ट करते हैं और टेस्ट करने के बाद बताता हूं आप लगों का अभी मैंने ये टेस्ट किया होई होई मजा आ गया और अब मैंने मंगाया क्रिस्पी कॉन अभी से खा कर देखता हूं खैर मजा हो रहा है और मेरा मन भी करता था वीडियो बनाओ उनकी मन करता था तो भाई पहले खा लो फिर बाद में बता दूगा अभी फिलाल में एक ड्रिंक और किया है सेक्सी लवर तो वो आने वाली है मेरी ड्रिंक तो अभी बाईया कहने है कि वो अलगी कुछ चीज है तो मंगवाते हैं उसे और देखते हैं से टेस्ट करके और इसका नाम है सेक्सी लवर अभी से पीने के बाद परना लगेगा कितने सेक्सी होते हैं से पीने के बाद या नहीं बाकि अभी टेस्ट करते हैं टेस्ट करने के बाद बदाता हूं आप लोग पर एक तो फूड की क्वालिटी बहुत ही लाजवाब है बहुत जादा लाज चीज़ और है कैफे में आपको दिखा दिया भी डॉम मैं अंदर से दिखाऊंगा भी भाईया कह रहे हैं जो और है वो मुझे जानते हैं वो कहने लेगे कि कोई नहीं आप एक काम करना भी मूवी बस ख़दम होने वाली है उसके बाद हम दो चार सीन लेंगे अपना फिर दि ले सकते हैं कुछ भी और कर सकते हैं बहुत चोटी से एरिये में हैं लेकिन बहुत ही कूल है और वाइब इतनी बढ़ी है ना यहां की बहुत कूल वाइब लगी मुझे जो डॉम में मुवी बगेरा लगती है तो डॉम के शो के टाइम है सुबह 9 बजे और सेकंड शो है 12 फे थर्ड शो है तीन बजे शो चल रहे हैं यहां पर और किस मूवी के चलने आप लोगों को पता ही होगा जैसे कि पठान आजकल जबरदस चल लिए तो पठान के शो चलने है एरिया यह है यहां पर बैटने मैटने के लिए आप पार्टी वगेरा करना चाहें यह कुछ भ लग रहा है और इसमें बैठो अपना इंज्वाइब करो पार्टी करो फाइनली मैं आपको दिखाने वाला हूं सबसे दांसो चीज चोट उमराज की जो सबसे बढ़िया लगा मुझे वह है डूम ही कि है डूम बोली तो एक छोटा का सिनिमा जिसमें मैंने बाईया बाईय सबस्क्राइब से कुछ है बाकी अभी आपको दिखाता हूं चलते हैं और कितना कूल लग रहा है यह देखो आप और यह वेटिंग मतलब करने के लिए आप लोग यहां पे बैठ सकते हैं और सामने लगे मैंने प्राइब पठाउं के पोस्टर यह हुए एंट्री इसमें क सब्सक्राइब के लिए इसके जो अंदर हैं उन्होंने मुझे बोला कि इसके जो अंदर है हमने कर्व स्क्रीम बगेरा लगाई है बागी दिखा लेता हूं जैसा भी कुछ है ठीक है अभी कुछ ऐसा है डॉंब को अन्ना मावाल में बीको आरी और अभी फिलाल जो लग र सिटिंग है और सिट भी बहुत बढ़ी है आप लोग देख सकते हैं ठीक है अंदर की जो वाइब जब वो अलगी है अलगी लेवल की गाईज सीरेसली और भाईया ने मुझे बोला तो उत्राखंड में पहली बार मतलब की डूम बना हुआ है और अभी आके बनने वाले हैं जैसे कि यह स्क्रीन में आपको दिखा देता हूँ यह कर्व है ठीक है पहले बाद त्रेटर में कर्व स्क्रीन इस टाइप से यह राउंड हो रही है ना जो बहुत ही बढ़िया बना हुआ है अंदर से कितना कूल लग रहा है ऑसम लग रहा है बाकि मुझे तो बड़ा ही बाकि यहां का जो मैं पूरा रिव्यू दूंगा आपको एक मुवी देखने के बाद तब देंगे रिव्यू ठीक है सो गाइस कसम से सीरेसली बता हूँ आप लोगों को गया और इतना मज़ा है ना अंदर जो डोम बना हूँ है ना उतराखंड में सही में सीरेसली डोम पह लगेगा वाकि यह यहां की जान है चोटू मराज का जो डोम है और उधर खड़े हुए हैं अपने भाईया अभी चले गए वो शायद अभी महां पे खड़े हुए थे तो हाँ उधर खड़े हुए यही था अपना चोटू मराज का सफर और मैंने आज आज आपको इस व्ल अब ही जितना भी था मैंने आपको पूरा का पूरा पूरा एक राउंड अवे करवा दिया है पूरा गुमा दिया है मैंने कि चोटू मराज कैसा है कैफे है रेस्टूरेंट है त्रेटर है और केंटीन है मतलब की पार्किंग बी तुनी ऑसम है और मैं आप से फिर बता लोग सही नी रहेगा तो आप लोगों से में यहीं बोलूंगा अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करें शेयर करें कॉमेंट करों चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले ताकि मैं आप लोगों के लिए ऐसी अच्छी वीडियो लादा नहूं तो मिलते तो आप जैसे मैंने आपको बतायता है बही और यहां के और बहुत जैसे क्या हम है ना वही वाला नेचर वहीं गया तो वाइस मिल गई आपस में मैच हो गई वाइब जोर क्या चाहिए चलते हैं टाटा बाइबाए हुआ होन विदायस होन मना मृरी दो prohibited राम्धेनु हो या, खातु रोंगी, रोंगे रे, भूखो ते भी अपाँ